Very very welcome to all साथियों, Exam Fighter No 1 पे आप सभी का हार्दिक स्वागत है। जी हाँ, मध्यप्रदेश assistant professor एग्जाम जो कि आपका जनवरी 2024 में टेंटेटिव डेट्स मिल चुका है। इसके लिए Exam Fighter No 1 Paper 1 जो कि आपका मध्यप्रदेश जीके है, उसके लिए क्लासेस लगातार जारी है और आज फिर से एक नए क्लासेस में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम लोग देखेंगे मध्यप्रदेश के प्राचीन राजवंश, Ancient Dynasty of Madhya Pradesh। कुछ प्रमुख डायनेस्टी है मध्यप्रदेश के, प्राचीन राजवंश है, इससे प्रश्न आते हैं, इसी को हम लोग देखने का प्रयास करेंगे साथियों। ऑब्जेक्टिव प्रश्न कैसे यहाँ से बन सकते हैं। तो ये छोटे छोटे राजवंश से लेकर बड़े बड़े राजवंश सभी के बारे में हम लोग देखेंगे। सबसे पहला जो राजवंश है वो है कारुस राजवंश। ये मध्यप्रदेश का राजवंश है, प्राचीन राजवंश, जिसका नाम है कारुस राजवंश। इसके बारे में कहा जाता है जनश्रुतियों के अनुसार मनुष्यों की परंपरा के अंतिम मनु, अंतिम मनु कौन थे? वैवस्वत के 10 पुत्र थे, उसमें से इसका एक पुत्र था जिसका नाम था कारुस। इसी के नाम पर कारुस वंश की स्थापना हुई थी, ऐसा जनश्रुतियों के अनुसार कहा जाता है, है ना। जो मनु थे, जिसे कि कहा जाता है कि धरती पर जो सबसे पहले आने वाले मनुष्य थे वो थे मनु। तो अंतिम मनु, जो अंतिम मनु आए थे जिसका नाम क्या था? वैवस्वत, उनके 10 पुत्र, उसी में एक का नाम था कारुस और उसके नाम पर इस वंश की स्थापना हुई है, ऐसा माना जाता है। इस वंश के शासकों में, शासकों ने जो कारुस देश, कारुस देश कहाँ है? रीवा नदी के पास बघेलखंड क्षेत्र। इस वंश के शासकों ने कहाँ शासन किया? कारुस क्षेत्र। कारुस देश कहाँ है? तो वर्तमान जो मध्यप्रदेश है वहाँ के रीवा नदी के पास बघेलखंड के पास का जो एरिया है वही कह सकते हैं कारुस वंश का एरिया माना जाता है। तो आपसे पूछा जाएगा कारुस वंश का जो कि मध्यप्रदेश में शासन रहा था, वर्तमान में किस नदी के किनारे का वह क्षेत्र माना जाता है? तो रीवा नदी। वर्तमान में किस क्षेत्र को कारुस वंश का अधिकार क्षेत्र वाला क्षेत्र माना जाता है? तो हमारा बघेलखंड क्षेत्र, बघेलखंड क्षेत्र और रीवा नदी को याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ता है चंद्रवंश, उससे ही मिलता जुलता है चंद्रवंश प्राचीन राजवंश में मध्यप्रदेश में दूसरा क्या हमारा चंद्रवंश। तो मनुव्यवस्थ, जैसे हमने ऊपर ही देखा, मनुव्यवस्थ की पुत्री इला का विवाह चंद्र से हुआ। किससे हुआ? चंद्र से, जिसके नाम पर ही चंद्रवंश की स्थापना हुई। इसे एल साम्राज्य भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि इला के पतिदेव थे चंद्र, तो चंद्रवंश के जगह कहीं कहीं इला के नाम पर एल साम्राज्य भी कहा जाता है। चंद्रवंशी साम्राज्य जो था ये, इनका विस्तार बुंदेलखंड तक था, यानी काफ़ी लंबा चौड़ा इनका भी विस्तार था, बुंदेलखंड तक इसका एरिया था। आपसे पूछा जाएगा चंद्रवंशी जो वंश था, चंद्रवंश था मध्यप्रदेश का, इसका विस्तार कहाँ तक था? तो बुंदेलखंड तक था। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्षहरात वंश, ये भी मध्यप्रदेश का प्रमुख वंश रहा है क्षहरात वंश। क्षहरात वंश के जो मुख्य शासक थे वो कौन थे? नहपान, और दूसरा भूमक।
क्षहरात वंश के महत्वपूर्ण शासक कौन थे? नहपान और दूसरा भूमक। नहपान का जो संघर्ष था वह सातवाहन शासक गौतमीपुत्र सातकर्णी से हुआ। आपसे पूछा जाता है बहुत बार प्रश्न, किस क्षहरात शासक का संघर्ष गौतमीपुत्र सातकर्णी से हुआ था? वो नहपान। इसी प्रकार जुगल थुम्बी तथा शिवपुरी से नहपान के सिक्के मिले। नहपान जो थे आपके क्षहरात वंश के शासक, इनके सिक्के भी मिलते हैं। कहाँ से? जुगल थुम्बी और शिवपुरी। नहपान के सिक्के कहाँ से मिल रहे हैं? जुगल थुम्बी और शिवपुरी से। चलिए आगे बढ़ते हैं। कार्दमक वंश, यहाँ पे आप इसे डॉ के जगह द समझें। कार्दमक वंश, इसके संस्थापक थे यशोमती और चष्टन। कार्दमक वंश के संस्थापक कौन थे? यशोमती और चष्टन। रुद्रदामन जो है कार्दमक वंश का सबसे प्रतापी शासक था और यह संस्कृत का बहुत बड़ा प्रकांड विद्वान था रुद्रदामन। इसको हम लोग मैन इंडियन हिस्ट्री में भी पढ़ते हैं रुद्रदामन, जो कि संस्कृत पर इन्होंने इनके अभिलेख भी मिला है। रुद्रदामन ने ही मध्य प्रदेश में सर्वप्रथम तिथि युक्त चांदी के सिक्के चलवाए। वैसे सिक्के चलते थे लेकिन उसमें डेट उत्कीर्ण कराया था सबसे पहली बार किसने? रुद्रदामन ने। तो मध्य प्रदेश में सर्वप्रथम तिथि युक्त है ना, डेट वाला चांदी के सिक्के किसने चलाए? तो रुद्रदामन ने चलाए थे। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, नंदवंश। नंदवंश का भी संबंध रहा है मध्य प्रदेश से। तो नंद वंश के जो संस्थापक थे महापद्म नंद ने साम्राज्य विस्तार के लिए क्या किया? मध्य प्रदेश के चेदी जनपद पर आक्रमण किया और उसे मगध राज्य में मिला लिया। तो चेदी जनपद को किसने मिला लिया मगध में? मगध में तो नंद वंश के शासक महापद्म नंद ने मिला लिया। इसी प्रकार मध्य प्रदेश के बड़वानी, मध्य प्रदेश में एक जगह है बड़वानी, वहाँ से नंद वंश की मुद्राएं प्राप्त हुई है। यानी नंद वंश के सिक्के कहाँ से मिले हैं? बड़वानी से। और नंदों ने कौन सा जनपद जीता मध्य प्रदेश का? चेदी जनपद। आगे बढ़ते हैं, मौर्य वंश। मौर्य वंश का भी बहुत अच्छा संबंध रहा है। मौर्य वंश और मध्य प्रदेश में बहुत ही अटूट रिश्ता रहा है। तो देखिए शुरू से ही आप देखें, मध्य प्रदेश में मौर्य सत्ता के व्यापक साक्ष्य मिले, यानी मध्य प्रदेश में मौर्य वंश के व्यापक साक्ष्य मिले हैं। अशोक जब सम्राट नहीं बने थे तो याद कीजिए वो कहाँ के गवर्नर थे? तो उज्जैन, उज्जैन के गवर्नर थे। उज्जैन कहाँ हमारा? मध्य प्रदेश में है। यानी मध्य प्रदेश और मौर्य साम्राज्य का अटूट संबंध रहा है। इसी प्रकार अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार हेतु क्या किया? सांची में स्तूप का निर्माण करवाया। यह स्तूप मध्य प्रदेश में ही तो है, और मध्य प्रदेश में कहाँ? रायसेन जिला में। यानी कह सकते हैं कि मौर्य वंश का संबंध बहुत ही घनिष्ठ संबंध रहा है आपका मध्य प्रदेश से। आगे बढ़ते हैं, मौर्य वंश में और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। मौर्य सम्राट अशोक ने विदिशा राज्य के श्रेष्ठी की पुत्री श्रीदेवी से वैवाहिक संबंध स्थापित किए। विदिशा कहाँ है? मध्य प्रदेश, यानी मध्य प्रदेश के विदिशा राज्य के श्रेष्ठी की पुत्री श्रीदेवी से किसने विवाह किया? अशोक ने, सम्राट अशोक ने, जिससे उसे महेंद्र और संघमित्रा जिसे संतानों का जन्म हुआ, जिन्होंने बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। इसी प्रकार मध्य प्रदेश के दतिया जिला में गुर्जरा नामक स्थान से अशोक के लघु शिलालेख मिले हैं। कहाँ से मिले हैं? मध्य प्रदेश के दतिया जिले के गुर्जरा नामक स्थान से अशोक के लघु शिलालेख मिले हैं, जिसमें अशोक का नाम अशोक उत्कीर्ण है। अन्य जो भी उनके अभिलेख हैं, जहाँ उसको देवनाम पियादसी कहा जाता था, लेकिन यहाँ पर इस अभिलेख में जो गुर्जरा से मिला है वहाँ अशोक का नाम अशोक ही उत्कीर्ण है। ये बहुत बड़ी बात है और ऐतिहासिक दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण इसका स्थान रहा है। अशोक का जो अन्य लघु शिलालेख है जो कि आपका मध्य प्रदेश में ही स्थित है, उन सबको देख लेते हैं। एक है रूपनाथ जो कि जबलपुर में है, कसरवाद पश्चिमी निमाड़ में है, खखई रायसेन जिला में स्थित है। यानी रूपनाथ, कसरवाद और खखई ये सभी कहाँ हैं? मध्य प्रदेश में, और लघु शिलालेख हैं सम्राट अशोक के। चलिए गुप्त वंश के बारे में देख लेते हैं। गुप्त वंश का मध्य प्रदेश के संबंध में क्या संबंध रहा है? चंद्रगुप्त द्वितीय या जिसे विक्रमादित्य भी कहा जाता है, इसने पाटलिपुत्र के अतिरिक्त नई राजधानी उज्जैनी को भी अपने शासनकाल में बनाया था। तो उज्जैनी कहाँ हमारा? मध्य प्रदेश में। तो यानी गुप्त वंश का काल में भी मध्य प्रदेश से घनिष्ठ संबंध रहा है। और इसके अलावे गुप्त काल के जो सिक्के हैं वो मध्य प्रदेश में मिले हैं एरन, विदिशा, त्रिपुरी, उज्जैनी एवं जबलपुर। गुप्तकालीन सिक्के कहाँ से मिले हैं? एरन, विदिशा, त्रिपुरी, उज्जैनी और जबलपुर। इसी प्रकार समुद्रगुप्त ने तत्कालीन विदिशा के जो शासक थे, मध्य प्रदेश के विदिशा के शासक श्रीधर को पराजित कर विदिशा पर अधिकार कर लिया था। समुद्रगुप्त ने क्या किया? तत्कालीन विदिशा शासक श्रीधर को पराजित कर विदिशा पर अधिकार कर लिया था, यानी मध्य प्रदेश के एक बड़े भाग पर कब्जा कर लिया था। अगला है चंदेल वंश। चंदेल शासकों की सबसे बड़ी उपलब्धि है इनकी, कह सकते हैं जो इन्होंने जो अपना ये निर्माण कराया है, तो चंदेल शासकों ने खजुराहो को राजधानी बनाया था। खजुराहो आप जान ही रहे हैं, खजुराहो के मंदिरों का निर्माण राजा धंगदेव ने किया था। वहाँ की जिस प्रकार की मूर्ति कला है वो बहुत ही कह सकते हैं वर्ल्ड लेवल पे फेमस है। तो चंदेल शासकों ने मध्य प्रदेश के ही खजुराहो को अपनी राजधानी बनाया था और खजुराहो के मंदिरों का निर्माण किसने किया था? धंगदेव। याद रखिएगा, खजुराहो के मंदिर का निर्माण किसने किया? धंगदेव।
और अब अंतिम, आज का, आज के लिए अंतिम कलचुरी वंश। तो कलचुरी वंश की दो शाखाएं थी, एक शाखा का नाम था महिष्मती शाखा, दूसरा त्रिपुरी शाखा। महिष्मती के कलचुरियों का सर्वप्रथम ज्ञात शासक कृष्णराज था। जो आपका मलचूरी, जो कलचुरी वंश था, इनका जो दो शाखा था महिष्मती, तो महिष्मती के कलचुरियों का सर्वप्रथम ज्ञात शासक कृष्णराज था और इसकी राजधानी महिष्मती थी। इसी प्रकार जो दूसरा वंश है कलचुरी वंश का, वो कौन है? त्रिपुरी। तो त्रिपुरी वर्तमान में कहाँ है? तवर जबलपुर के कलचुरी वंश की स्थापना कोकल प्रथम ने की थी। यानी दूसरी शाखा की स्थापना किसने की? कोकल प्रथम। त्रिपुरी के कलचुरी वंश की स्थापना कोकल प्रथम ने की थी, जबकि महिष्मती के कलचुरी वंश के संस्थापक कृष्णराज थे। तो आज के क्लासेस में इतना ही साथियों। Thank you very very much for watching this video and connecting to Exam Fighter No 1। साथियों आप भी चाहते हैं बिल्कुल फ्री में सिलेबस ओरिएंटेड क्लासेस चाहते हैं, करना चाहते हैं, तो हमारे साथ जुड़ सकते हैं। और जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, ऑल बटन को क्लिक करें। Thank you, thank you very very much.